Hello friends, good morning. हम पढ़ रहे हैं Communicable disease के बारे में। तो आइए देखते हैं नेक्स्ट Communicable disease क्या है जो आज हम पढ़ने वाले हैं। तो आज हम देखेंगे Poliomyelitis के बारे में। तो जो हमने पिछला Communicable disease पढ़ा, क्या क्या पढ़ा था? Chicken pox, small pox, measles, German measles, mumps and diphtheria. तो ये सारी जो Communicable disease थी, ये सारी जो प्रॉब्लम थी वो रिस्पायरेटरी से रिलेटेड थी, रिस्पायरेटरी की प्रॉब्लम थी। तो आज हम जो पढ़ेंगे Communicable disease Poliomyelitis, ये जीआईटी की प्रॉब्लम है। तो आइए देखते हैं, स्टार्ट करते हैं। Poliomyelitis ये जो है कि WHO World Health Organization के, के थ्रू इराडिकेटेड कर दिया गया है। कब? 27 मार्च 2014 में। 27 मार्च 2014 में ही ये इराडिकेटेड हो चुका है by WHO World Health Organization. अब इसका कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म देखते हैं। कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म क्या है? Polio virus type 1, 2, 3। तो ये causative organism polio virus type 1, 2, 3 है और इंक्यूबेशन पीरियड 7 से 14 दिन है, 7 टू 14 डेज इसका इंक्यूबेशन पीरियड है। तो मैंने जब इंट्रोडक्शन पढ़ाया था Communicable disease की, तो मैंने बताया था कि इंक्यूबेशन पीरियड क्या होता है, मतलब entry of micro organism in the body and producing the first clinical sign and symptoms, उसके बीच का जो इंटरवल होता है उसको इंक्यूबेशन पीरियड बोलते हैं। तो जो होता है 7 से 14 दिन। अब नेक्स्ट देखते हैं एज। ये मोस्टली uh, कौन से एज ग्रुप को अफेक्ट करता है? तो छह मंथ से 6 months to 3 years of age के बच्चों को ये ज़्यादातर मोस्टली इफेक्ट करता है, लेकिन ये up to five years, up to 5 years के बच्चों को भी अफेक्ट कर सकता है। तो अब नेक्स्ट देखते हैं सीजन। ये कौन से सीजन में? रेनी सीजन में मोस्टली ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करता है। तो ज़्यादा ये बीमारी होती है Poliomyelitis रेनी सीजन में। जो हमने पिछला जो रिस्पायरेटरी की प्रॉब्लम जितनी भी Communicable disease हमने पढ़ी थी उसमें सीजन क्या था? विंटर सीजन था, जनवरी से जून तक, और इसमें रेनी सीजन है। जो जीआईटी की जितनी प्रॉब्लम है वो उसमें रेनी सीजन है, वो रिस्पायरेटरी की प्रॉब्लम थी, उसमें सीजन विंटर सीजन में प्रॉब्लम हो रहे थे। और इसमें रूट ऑफ ट्रांसमिशन क्या? ओरोफीकल रूट। तो हमने रिस्पायरेटरी की प्रॉब्लम पढ़ी थी पिछला Communicable disease, उसमें रूट ऑफ ट्रांसमिशन क्या था? रिस्पायरेटरी था। अब हम पढ़ रहे हैं जीआईटी की Communicable disease जो Poliomyelitis, तो इसका route of transmission orofecal route है, सीजन रेनी सीजन और route of transmission orofecal route, और mode of transmission contaminated food and water. तो जो हमने पिछला Communicable disease पढ़ा उसमें क्या था? Mode of transmission sneezing and coughing, इसमें contaminated food and water mode of transmission. समझ में आया? अब नेक्स्ट देखते हैं कि इसके साइन एंड सिम्टम्स क्या हैं। तो जो साइन एंड सिम्टम्स होते हैं इसके, Poliomyelitis के जो साइन एंड सिम्टम्स होते हैं तो पहले आ, इस ये ये जब हम कंटामिनेटेड फूड एंड वाटर को का इंटेक करते हैं तो क्या होता है कि पहले जीआईटी प्रॉब्लम स्टार्ट होती है। उसके बाद जब सीवियर स्टेज में चली जाती है प्रॉब्लम तो फिर सेंट्रल नर्वस सिस्टम को इन्वॉल्व भी हो जाती है। सेंट्रल नर्वस सिस्टम इन्वॉल्व हो जाती है तो फिर सेंट्रल नर्वस सिस्टम में प्रॉब्लम क्रिएट होने लगती है। तो पहला पहले sign and symptoms initial stage में क्या होता है कि जब हम कंटामिनेटेड फूड एंड वाटर का इंटेक करते हैं तो इनिशियल स्टेज में इनिशियल स्टेज में जीआईटी की प्रॉब्लम होती है। जीआईटी की प्रॉब्लम होती है। तो क्या होती है? तो आइए देखते हैं जीआईटी की प्रॉब्लम इनिशियल स्टेज में जब आ, क्या क्या होती है। एनोरेक्सिया होगा नोजिया होगा वोमिटिंग डायरिया कॉन्स्टिपेशन होगा। और जब और जब ये सीवियर स्टेज में चला जाएगा जब जब ये Poliomyelitis जो है वो प्रोग्रेस करने लगेगा जब प्रोग्रेस करेगा और अपने सीवियर स्टेज में प्रोग्रेस करेगा सीवियर स्टेज में चला जाएगा तब क्या होगा? ये सेंट्रल नर्वस सिस्टम को इन्वॉल्व कर देगा। It involves central nervous system. तब सेंट्रल नर्वस सिस्टम जब इन्वॉल्व हो जाएगा, तब क्या प्रॉब्लम क्रिएट होगी? आइए देखते हैं, तब क्या, तब होगा neck and back muscle stiffness. जो जो नेक है, गर्दन है और पीछे की जो मसल्स है, नेक और बैक की जो मसल्स, उसमें स्टीफनेस आ जाएगा, जकड़न हो जाएगी। और सेकंड क्या कार्डिनल साइन है? ट्राइपोड साइन। ये tripod sign second cardinal sign है Poliomyelitis का। इसमें क्या होता है कि आप पेशेंट जो होता है वो unable to sit on chair, वो चेयर पे बैठ नहीं सकता है, पोजीशन, सिटिंग पोजीशन मेंटेन नहीं कर पाता है, not able to maintain sitting position. तो इसमें क्या ट्राइपोड साइन में क्या होता है कि और ऐसा क्यों होता है? क्योंकि ये जब सीएनएस अफेक्ट हो रहा है तो जो नेक है और बैक की जो मसल्स में जकड़न आ जा रही है, तो पेशेंट जो है अगर वो बैठेगा तो उसको पेन फील होगा, उसको पेन फील होगा, तो इसलिए वो बैठ नहीं पाएगा, तो वो not able to sit on chair. तो ट्राइपोड साइन में यही होता है कि वो उसको सिटिंग पोजीशन मेंटेन करने में बहुत दिक्कत होगी, नहीं कर पाएगा। अब नेक्स्ट देखते हैं कि आ, क्या क्या कार्डिनल साइन है, एसिमेट्रिकल फ्लैसिड पैरालिसिस। ये आ, क्या होता है और क्या होगा जब सीएनएस इफेक्ट होगा तो एसिमेट्रिकल फ्लैसिड पैरालिसिस। तो सिमेट्रिकल क्या होता है? समान रूप से। एसिमेट्रिकल क्या होता है? असामान्य रूप से।
असामान्य रूप से। तो यानी अगर सिमेट्रिकल होता तो दोनों हाथ लेफ्ट और राइट के दोनों हाथ, या फिर लेफ्ट राइट दोनों दोनों पैर, एब्डोमेन, ऐसे अफेक्ट ऐसे अफेक्ट होता। लेकिन एसिमेट्रिकल में असामान्य रूप से तो कभी एक हाथ पैरालिसिस हो गया, पैरालाइज हो गया, कभी एक हाथ एक पैर, तो कभी लेफ्ट का हाथ लेफ्ट का पैर, तो ऐसे मतलब कि असामान्य रूप से पैरालिसिस हो, पैरालाइज हो जाता है। तो एसिमेट्रिकल फ्लैसिड पैरालिसिस होता है। अब देखते हैं प्रिवेंशन, साइन एंड सिम्टम समझ में आया। जब, जब इनिशियल स्टेज में क्या होता है, जो Poliomyelitis होता है उसमें इनिशियल स्टेज में क्या होगा कि जब हम कंटामिनेटेड फूड एंड वाटर का इंटेक करेंगे तो इनिशियल स्टेज में जीआईटी अफेक्ट होती है, जीआईटी इन्वॉल्व होती है, तो उसमें क्या क्या प्रॉब्लम होती है, एनोरेक्सिया होगा, nausea, vomiting, diarrhoea and constipation होगा। जब वही जब जो Poliomyelitis है वो प्रोग्रेस करने लगेगी, अपने सीवियर स्टेज में आ जाएगी, तब क्या होगा कि वो सीएनएस को इन्वॉल्व कर लेगी। तो सीवियर स्टेज में सीएनएस भी इन्वॉल्व हो जाएगा, तो उसमें क्या दिक्कत दिखने को मिलेगी, neck and back muscle stiffness होगा, ट्राइपोड साइन होगा जिसमें पेशेंट सिटिंग पोजीशन नहीं मेंटेन कर सकता है, एसिमेट्रिकल फ्लैसिड पैरालिसिस, असामान्य रूप से जो शरीर के जो अंग हैं वो पैरालाइज हो सकते हो जाएंगे। ये साइन एंड सिम्टम्स हमने देखा। अब आइए देखते हैं Poliomyelitis के प्रिवेंशन के बारे में। हम क्या प्रिवेंशन करते हैं, तो हम Poliomyelitis में ओपीवी वैक्सीन देते हैं जो लाइव वैक्सीन होता है, और माइनस ट्वेंटी डिग्री सेंटीग्रेड पे स्टोर करते हैं, रूट ओरल देते हैं, अमाउंट टू ड्रॉप देते हैं। और जब मैंने इम्यूनाइजेशन पढ़ाया था तो उसमें ये भी बताया था कि ओपीवी जो पोलियो वैक्सीन होता है वो टू टाइप का होता है, एक लाइव होता है, एक किल्ड होता है। तो लाइव जो होता है वो भी ओरल पोलियो वैक्सीन जो होता है जिसको सैबिन बोलते हैं, और फ्रैक्शनेटेड इनएक्टिवेटेड पोलियो वैक्सीन होता है जिसको किल्ड बोलते हैं, किल्ड वैक्सीन जिसको हम साल्क बोलते हैं। और वो कब देते हैं, छह से चौदह वीक में। जो ओपीवी लाइव वैक्सीन है वो एट बर्थ देंगे, एक सिक्स सिक्स और टेन और फोर्टीन वीक पे देंगे, और इसका booster dose sixteen twenty four month पे देंगे। और ये जो किल्ड वैक्सीन जिसको साल्क बोलते हैं ये सिक्स से सिक्स एंड फोर्टीन वीक पे देंगे, रूट इंट्राडर्मली देंगे और zero point one M L amount zero point one M L देंगे। अब ये हमने पढ़ा प्रिवेंशन के बारे में। तो अब आइए देखते हैं कि अब इसमें डायग्नोस्टिक टेस्ट क्या करते हैं। ये जो Poliomyelitis होता है इसमें डायग्नोस्टिक्स टेस्ट स्टूल एग्जामिनेशन करते हैं। अब आइए इसका रिवीजन कर लेते हैं कि हमने Poliomyelitis के बारे में क्या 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 पढ़ा। तो फर्स्ट हमने पढ़ा Poliomyelitis के बारे में, ये कब इराडिकेटेड हुआ था, 27 मार्च 2014 में by W H O World Health Organization के थ्रू। कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म क्या है, polio virus type one two three. Incubation period सात से चौदह दिन का होता है। Age six month to three years.
मोस्टली अफेक्ट करता है, लेकिन अप टू फाइव ईयर्स के बच्चों को भी होता है। सीजन रेनी सीजन रेस्पिरेटरी के जो Communicable disease थी प्रॉब्लम थी, उनका सीजन विंटर सीजन होता था। इसमें ये Poliomyelitis जो है वो जीआईटी की प्रॉब्लम है, इसमें सीजन रेनी सीजन है। और route of transmission orofecal route mode of transmission contaminated food and water और साइन एंड सिम्टम्स हमने देखा ये, uh, कि ये इनिशियल स्टेज में जीआईटी की प्रॉब्लम होती है इसमें जीआईटी को अफेक्ट करता है। तो जब इनिशियल स्टेज में जब हम कंटामिनेटेड फूड एंड वाटर लेंगे तो कंटामिनेटेड फूड एंड वाटर का इंटेक करेंगे तब हमारा जो जीआईटी ट्रैक है गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक है वो अफेक्ट उसमें प्रॉब्लम होगी। तो क्या क्या होता है? एनोरेक्सिया होगा नोजिया वोमिटिंग डायरिया कॉन्स्टिपेशन और जब ये Poliomyelitis जो अपने जब प्रोग्रेस करने लगती है, जब अपने सीवियर स्टेज में आ जाएगी तो सीएनएस सेंट्रल नर्वस सिस्टम को इन्वॉल्व करेगी, तब क्या होगा? Neck and back muscle stiffness होगा ट्राइपोड साइन होगा, जो जिसमें पेशेंट वो सीटिंग पोजीशन नहीं मेंटेन कर पाएगा एसिमेट्रिकल फ्लैसिड पैरालिसिस होगा। प्रिवेंशन हम क्या देंगे? ओबीवी वैक्सीन देंगे, जो लाइव वैक्सीन है, जिसको हम साबिन भी बोलते हैं, जो माइनस ट्वेंटी डिग्री सेंटीग्रेड पे स्टोर किया जाता है route oral amount two drop और ये कब कब देते हैं? एट बर्थ देंगे सिक्स टेन और फोर्टीन वीक पे बूस्टर डोज इसका सोलह से चौबीस मंथ पे देंगे। और ये जब मैंने इम्यूनाइजेशन शेड्यूल पढ़ाया था, तब ये भी बताया था कि दो तरह का होता है ओबी टू टाइप्स का होता है live and killed live OPV vaccine जो साबिन जिसको बोलते हैं, और F I PV vaccinated inactivated polio vaccine जिसको किल्ड वैक्सीन बोलते हैं, इसको साल्क भी बोलते हैं, छह से चौदह वीक पे देते हैं रूट इंट्राडर्मल देते हैं और ज़ीरो पॉइंट वन एम एल देंगे। और डायग्नोस्टिक टेस्ट क्या करेंगे? स्टूल एग्जामिनेशन करेंगे। तो फ्रेंड आज का टॉपिक हमने पढ़ा Poliomyelitis के बारे में। तो I hope आपको समझ में आया होगा आज का टॉपिक। और नेक्स्ट Communicable disease हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। तो आप प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं। Thank you friends.